वन्राज ने दिया काव्या का साथ अनिरुद के बच्चे को अपनाया तो जैसा कि बाह ने काव्या को घर से निकालने का फैसला कर लिया है और अनुपमा उसे अपने घर लेकर जाने लगी तब ही वन्राज ने रोक लिया और कहा कि काव्या कही नहीं जाएगी मैं उसके बच्चे को अपना लूँगा क्योंकि मुझे पच्तावा करना है जो धोका मैंने अनुपमा को दिया था जब आप लोग ने मेरे धोके को माफ कर दिया था जब अनुपमा ने मुझे माफ कर दिया था तो मैं क्यों नहीं करूँ बान ये वनराज से पूछा कि तू अनिरुत के बच्चे को अपनाएगा तो वनराज ने कहा जब मैंने छोटी अनुपमा और अनुच के साथ देखा तो समझ आया अपना खून सब कुछ नहीं होता तोशु ने किंजल को धोका दिया फिर भी किंजल घर छोड़कर नहीं गई अधिक ने पाखी पर हाथ उठाया फिर भी पाखी ने उसे माफ कर दिया तो एक आदमी क्यों नहीं माफ कर सकता मैं काव्या और इस बच्चे को अपनाऊंगा तो देखते हैं अब कहानी में क्या नया मोड आता है अनुपमा से जुड़ी सारी ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए टेली मसाला और फॉलो करें हमें फेस्बुक और इंस्टाग्राम पर